Hello everyone, this is Purwa. तो यहाँ पर देखो marwaricollege intermediate वालों का, जिन भी स्टूडेंट्स ने marwaricollege intermediate में फॉर्म भरा था उन लोगों के लिए नोटिस है। इलेवेंथ का प्रोविजनल selectionlist आप लोगों का पब्लिश हो चुका है, यानी कि किनका किनका यहाँ पर आपको एडमिशन दिया जाएगा उनका selectionlist out हुआ है। तो चलो हम लोग देखते हैं कि, कि इसमें है क्या। तो, तो आपको करना क्या है, जैसे ही आप लोग इसके ऑफिशियल वेबसाइट को खोलोगे तो फर्स्ट में आपको नोटिस शो हो जाएगा। देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, eleventh first provisional list has been published, last date for admission is fifth August, यानी कि आज आपका I guess thirty जुलाई है और आपका फिफ्थ अगस्त लास्ट डेट है। तो यहाँ पर आ, इसे खोलने पर आप लोग जब इस पर क्लिक करोगे तो देखो आपका क्या लिखा हुआ है। एक तो पहले cutofflist है, दूसरा आपका पे fee है, तीसरा आपका एडमिशन ओपन। तो हम लोग पहले cutoff चेक कर लेते हैं, ओके। तो देखो cutoff में हम लोग आते हैं तो आपका क्या क्या ऑप्शन यहाँ पर दिया गया है। First cut off list eleventh class and admission guidelines, first provisional selection list of icom girls section, icom boys section, उसके बाद isc girls section, उसके बाद है isc boys section, उसके बाद है ia girls section, उसके बाद है ia boys section. तो एक एक करके हम लोग पहले इसे देखते हैं। तो देखो आप लोग इसके ऊपर क्लिक करोगे ना तो आपका पीडीएफ डाउनलोड होगा, ओके। तो पीडीएफ को आपको खोलना है। पीडीएफ को खोलने के बाद आपका यहाँ पर सिंपली cutoff दिया रहेगा जिसमें बताया गया है आपका परसेंटेज, आपका कैटेगरी को लेकर एससी, एसटी, ओबीसी और जनरल वालों का कि कितना किसका cutoff गया है। तो देखो यहाँ पर ये अभी Boys section का फर्स्ट प्रोविजनल लिस्ट है for the subject of arts, science and commerce, यहाँ पर तीनों इंक्लूडेड है, ओके। तो देखो मेरिट लिस्ट आपका, देखो मैं बता रही हूँ आपका इसमें बीसी वन का सिक्सटी एट परसेंट गया है, बीसी टू का सिक्सटी नाइन परसेंट गया है, एसटी का सिक्सटी थ्री परसेंट गया है, एससी का फिफ्टी सेवन परसेंट गया है और जनरल का सेवेंटी टू परसेंट गया है arts में, ओके। वहीं science की बात करूँ मैं, Boys section में आपका कितना cutoff गया है तो देखो यहाँ पर आपका जनरल वालों का science में 84 परसेंट cutoff गया है, बीसी वन में 80 परसेंट cutoff गया है, बीसी टू में 81 गया है, एसटी में 45 परसेंट गया है और एससी में 60 परसेंट गया है। वहीं मैं commerce की बात करूँ तो commerce में जनरल वालों का 72 परसेंट गया है, बीसी वन वालों का 66 परसेंट गया है, बीसी टू का 67 परसेंट, एस टी का 45 परसेंट, एस सी का गया है आपका फोर्टी सिक्स परसेंट, ठीक है। तो ये आपका फर्स्ट में प्रोविजनल मेरिट लिस्ट है। आप लोगों का पाँच यहाँ पर देखिए क्या लिखा गया है, आपका थर्टी जुलाई से एडमिशन शुरू है और पाँच अगस्त तक लास्ट डेट होगा। इसके बाद जो भी स्टूडेंट्स अगर एडमिशन नहीं लेते हैं, यहाँ पर कहने का मतलब है जो भी आपका cutoff है ना, यानी कि आपका जो भी बोर्ड के एग्जाम में रिजल्ट आया है, अगर इस परसेंटेज के अकॉर्डिंग और आपके कैटेगरी के अकॉर्डिंग ऊपर आपका ज़्यादा परसेंटेज आया है तो आप लोग एडमिशन के लिए अप्लाई कर सकते हो। बाकी सेकंड लिस्ट आपका थर्टी ये फाइव अगस्त के बाद आएगी और अभी जो cutoff बताया गया है इसमें आप लोग फाइव परसेंट तक माइनस कर सकते हो सेकंड cutoff के लिए, ओके। तो यहाँ पर अभी हम लोग ये क्या देख रहे थे, ये आपका है Boys section का intermediate science arts commerce. अब हम लोग girls के लिए देख लेते हैं arts science commerce में क्या है। देखो आपका बीसी में जनरल में girls के लिए arts में सेवेंटी परसेंट गया है, बीसी वन में सिक्सटी थ्री परसेंट गया है, बीसी टू में सिक्सटी फाइव परसेंट गया है, एस टी में फिफ्टी एट परसेंट गया है और एस सी में फोर्टी फाइव परसेंट गया है, ओके। इसके बाद फिर science में आपका जनरल में फोर्टी सिक्स परसेंट गया है, उसके बाद फिर commerce में आपका मेरिट में आपका फोर्टी फाइव परसेंट गया है। देखो girls के लिए यहाँ पर अलग से आ, कास्ट कैटेगरी को लेकर इसके बाद girls कोटा भी यानी उनको स्पेशल प्रोविज़न दिया जाता है, ओके। तो आप लोग आप लोगों को आपका cutoff वगैरह पता चल ही गया, अपने परसेंटेज के अकॉर्डिंग आप लोग यहाँ पर जाकर एडमिशन ले सकते हो। अब यहाँ पर बोला गया है ज़रूरी डॉक्यूमेंट आपका यहाँ पर क्या लग रहा है, admit card of tenth, marksheet of tenth, school leaving certificate, character certificate, migration certificate, caste certificate and income certificate अगर आप लोग एस सी एस टी या फिर ओ बी सी हो। बाकी इसके अलावा और भी कुछ आपका यहाँ पर देखिए इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस वगैरह आपको ऑलरेडी बता दिया गया है, इसे आप लोग पढ़ लीजिएगा। बाकी मैं एक बार इन ब्रीफ में आपको कर दूँ। देखो ग्यारहवीं कक्षा में अंतिम प्रवेश रूप से चयन सूचियों के आधार पर यानी कि cutoff के बेसिस पर यहाँ पर एडमिशन हो जा रहा है। उसके बाद बोला जा रहा है अंतिम प्रवेश महाविद्यालय की वेबसाइट के माध्यम से ऑनलाइन प्रवेश शुल्क भुगतान सहित लिया जाएगा, यानी कि आपको ऑनलाइन ही पेमेंट करना होगा, जैसा कि अभी इससे पहले आपको ऑनलाइन पेमेंट का ऑप्शन दिखाया था मैंने। इसके बाद बोला गया छात्रों को निर्देशित किया गया है कि प्रवेश के लिए ऑनलाइन आवेदन के दौरान उनके द्वारा अपलोड किए गए प्रासंगिक मूल दस्तावेज प्रमाण पत्र अपने पास तैयार रखें। यानी आपको फॉर्म भरते समय आपका पा, आपके पास जो एप्लीकेशन फॉर्म होता है ना, वो सब आपने जो डाउनलोड किया होगा वो सब आप लोग फिजिकल रूप से तैयार रखें, यानी उसको प्रिंट आउट वगैरह करवा लें ताकि फिजिकल जब वेरिफिकेशन हो तो आपको आसानी हो, ओके। इसी तरह से कुछ और भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट यहाँ पर देखिए बोला गया है, जैसे कि यदि कोई दस्तावेज फर्जी और जाली पाया जाता है तो इस मामले में उम्मीदवार उसके माता-पिता के खिलाफ कानूनी कार्रवाई भी की जा सकती है। इसके बाद बोला गया है college ID card will be issued at the time of physical verification, ठीक है। तो इस तरह से कुछ आपका यहाँ पर है।
बाकी यहाँ पर नीचे आप लोग स्क्रॉल करोगे तो देखो आपका selectionlist भी जारी किया गया है। तो गाइज़ आप लोग अपना नाम देख लो, cutoff वगैरह देख लो और जाकर जल्दी से एडमिशन ले लो। Okay, thank you.